Welcome everyone to this brand new video right here. और आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Static website में और एक Dynamic website में क्या डिफरेंस होता है और Static website और Dynamic website क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा या फिर आपको क्या स्किल्स की जरूरत होगी। Now guys, before starting make sure to subscribe to this channel और वो बेल का आइकन दबा दे ताकि आप कोई भी अपडेट को मिस ना करें। मैं बहुत सारा एक्साइटिंग कंटेंट यहाँ पे क्रिएट करने वाला हूँ, स्पेशली अगर आप वेब डेवलपमेंट सीखना चाहते हैं तो आपको यहाँ से बहुत हेल्प और बहुत गाइडेंस मिलने वाला है। ऑलराइट एवरीवन, सो सबसे पहले हम बात करते हैं Static website की। तो Static website एक वो website होती है जिसके अंदर एक बार अगर आपने website को बना दिया तो उसके अंदर उसका कंटेंट जो है वो अपडेट नहीं होता है या जो कंटेंट जो है वो चेंज नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए एक फोटोग्राफर है, उस फोटोग्राफर को आपने एक website बना के दी, तो आपने क्या किया, आपने उसका पूरा website बना दिया और website में उसका लोगो हो गया, नेविगेशन हो गया, उसके कुछ फोटोज़ थे वो डाल दिए, एक अच्छा सा खूबसूरत सा डिज़ाइन बना दिया और आपने सर्वर पे अपलोड कर दिया। अब जब भी कोई उस website को विजिट करता है तो उसको सेम कंटेंट बार बार दिखता है, वही website ऐसी की ऐसी दिखती है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं दिखते। तो इस तरह की website जिसके अंदर कोई अपडेशन नहीं होता है, जिसके अंदर कोई चेंजेस नहीं होते, वो होती है Static website. इसके बाद बात आती है Dynamic website की। तो Dynamic website का जो बेस्ट एग्जाम्पल होगा वो होगा youtube.com। तो आप देखोगे कि जब भी आप youtube.com पे जाते हो तो youtube.com के होम पेज पर आपको डिफरेंट काइंड ऑफ वीडियोस दिखती है, but when you refresh that page या फिर आप उसको बाद में बंद करके खोलते हो तो आपको सेम वीडियोज नहीं दिखती, वो वीडियोज वहां पे चेंज हो जाती है। तो ये जो चेंज होता है इसको हम बोलते हैं Dynamic website या फिर डायनेमिक कंटेंट बोल इसको हम बोलते हैं, क्योंकि वहां पे क्या हो रहा है, वो फिक्स्ड नहीं है, वो Static नहीं है, वो डायनेमिक है, वो वहां पे चेंज हो रहा है। So that is dynamic website. अब मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि अगर आप एक Static website बनाना चाहते हैं तो आपको क्या आना चाहिए और अगर आप एक Dynamic website बना रहे हैं तो आपको क्या आना चाहिए। सबसे पहले हम Static website की बात कर रहे हैं, तो अगर आपको एक Static website बनाना है तो आपको बेसिकली html, css और कोई भी फ्रेमवर्क css का जैसे bootstrap हो गया वो आना चाहिए। अगर आपको इतना आता है तो आप Static website बना सकते हो। इसके बाद बात आती है डायनेमिक वेबसाइट्स की। तो डायनेमिक वेबसाइट्स बनाने के लिए आपको या तो frontend में जावास्क्रिप्ट और उसका कोई फ्रेमवर्क आना चाहिए, फ्रेमवर्क नहीं भी आएगा तो चलेगा, जावास्क्रिप्ट से आप काम कर सकते हो, या फिर backend की कोई language, for example PHP, Python, Node.js और डेटाबेस आपको आना चाहिए, क्योंकि अगर आपको वो आता है तो वो डायनेमिक जो है चीजें हैं वो आप चेंज कर पाओगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि सर हम पहले क्या सीखे, पहले Static website बनाना सीखे, Dynamic website बनाना सीखे, या ऐसा कुछ होता भी है क्या कि मैं एक Static डेवलपर हूं या मैं एक डायनेमिक डेवलपर हूं? तो ऐसा कुछ नहीं होता है। Static डेवलपर और डायनेमिक डेवलपर कुछ नहीं होता है, front end developer back end developer होता है। तो बेसिकली अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो आप Static website शुरुआत में बनाना शुरू करो, जो कि इजी है, आप आसानी से सीख जाओगे और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो आप html, css सीखना स्टार्ट करो, उसको बहुत अच्छे से सीखो।
जब आप H T M L C S S सीख लेते हो फिर bootstrap सीखो, और जब आप वो भी सीख लेते हो तब आप जावास्क्रिप्ट और उसके जो फ्रेमवर्क्स है उसकी तरफ आगे बढ़ सकते हो। और अगर आपको डायनेमिक वेबसाइट्स बनाना है, अगर आपसे कोई बोलता है कि आप, आपको Dynamic Website बनाना है, तो फिर आपको जावास्क्रिप्ट, रिएक्ट या फिर backend की जो लैंग्वेजेस हैं वो आपको आना चाहिए। और मैंने बोल दिया Dynamic Website बनाने के लिए ये आना चाहिए, इसका मतलब ये नहीं कि उससे काम हो जाएगा, वो डिपेंड करता है कि वो जो प्रोजेक्ट है उसमें क्या रिक्वायरमेंट है। तो कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जिसके अंदर backend की रिक्वायरमेंट होगी तो उसके लिए आपको backend की लैंग्वेजेस सीखनी पड़ेगी। कुछ ऐसी चीज़ें होगी जिसमें आपको frontend के जो आपकी जावास्क्रिप्ट के फ्रेमवर्क्स वगैरह हैं उनकी रिक्वायरमेंट होगी तो वो आपको सीखना पड़ेगी। So this completely depends upon कि प्रोजेक्ट कैसा है। तो पहली चीज़ तो Static डेवलपर और डायनेमिक डेवलपर नाम से कोई चीज़ नहीं होती है, एक डेवलपर होता है जो दोनों चीज़ें बना सकता है। बात होती है कि आप क्या सीखना चाहते हो और आपको क्या आपको सीखना चाहिए। तो शुरुआत में आप Static website बनाना सीख लो, ईजी होता है। एक बार आप Static website बनाना सीख जाते हो फिर आप डायनेमिक उन website को कैसे बनाते हो वो frontend और backend की टेक्नोलॉजी से सीख सकते हो। एंड गाइस, अगर आप ये सीखना चाहते हैं कि आप कैसे अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं in web development in just 90 days, I am having a free training जहां पर आपको ये पता चलेगा कि आप कैसे अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं इन जस्ट 90 डेज। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप रजिस्टर कर लीजिए। And guys, that's it for this video. I hope इस वीडियो ने आपको हेल्प किया होगा। अगर इस वीडियो से आपको कोई भी हेल्प मिली हो तो make sure to like this video, नीचे कमेंट करके बताओ जो चीज़ आपको समझ में आई हो, अच्छी लगी हो। And that's it for this video guys, thank you so much for watching and I will going to see you next time. Bye bye.